हेलो Hindi Medium academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे गणित कक्षा 10 की जो NCERT प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन है, इसके बाकी बचे हुए प्रश्न और इससे पहले की वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से उनको देख सकते हैं।
लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप विज्ञान कक्षा 10 के स्टूडेंट हैं और आप Hindi Medium से हैं तो आप आरंभ बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा A K study app play store से। इस बैच में आपको NCERT पूरी की पूरी अच्छे से एक्सप्लेन की जाएगी। मतलब आप किसी भी बोर्ड से हैं, अगर आप NCERT से पढ़ते हैं तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच की जो फ़ी रहेगी वो रहेगी 599। ये पूरे एक साल की फ़ीस है, मतलब सिर्फ इतने प्राइस में आपको, ठीक है, पूरे साल इस कोर्स का एक्सेस मिलेगा जिसमें NCERT पूरी की पूरी एक्सप्लेन की जाएगी। साथ ही साथ अगर आपको कोई दिक्कत आती है, कोई डाउट आता है तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे पर्सनली अपने डाउट पूछ पाओगे।
तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे प्रश्न संख्या चार से, ठीक है ना। तीन तक हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। तो जो प्रश्न संख्या चार है इसमें बोला गया एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाइयां निकटतम मिलीमीटरों में मापी जाती हैं और जो आंकड़े हैं उनको यहाँ पे एक सारणी यानी कि टेबल के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। अब पत्तियों की हमें माध्यक लंबाई बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जो ये लंबाई दी गई है यानी कि अपना वर्ग अंतराल है, वर्ग अंतराल को हम सी आई यानी क्लास इंटरवल भी बोलते हैं, तो सी आई अपने को दिया गया है और इनके सामने जो पत्तियों की संख्या है ये बारंबारता यानी कि एफ आई, ठीक है ना, फ्रीक्वेंसी भी अपने को दी गई है, ठीक। अब माध्यक कैसे निकालते हैं ये सारा बेसिक मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। फिर भी जिसने मान लो अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है तो मैं यहाँ पे सारी चीज़ें बताऊंगा, टेंशन वाली कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर देखो सबसे पहली बात तो ये कि पिछले वीडियो में हमने जितने भी सवाल किए थे उसमें क्या था कि जैसे ये वर्ग अंतराल 126 पे यहाँ पे ख़त्म हो रहा है तो अगला 126 से ही शुरू होता था, यानी जहाँ पे वो ख़त्म होता था वहीं से अगला शुरू होता था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर देखो इसके एंड में क्या आ रहा है 126, तो अगला 126 नहीं है बल्कि 127 है। मतलब ये जो हमें वर्ग अंतराल दिए गए ना ये सतत नहीं है, कॉन्टिन्यूअस नहीं है। तो मुझे पहले इनको कॉन्टिन्यूअस बनाना पड़ेगा, सतत बनाना पड़ेगा। उसका क्या तरीका है? उसका तरीका ये है कि हम देखते हैं पहले कि यहाँ पर और यहाँ पर जो भी है इसमें कितने का गैप आया है, कितने का अंतर आया है, ठीक। तो यहाँ पर देखो 127 है, यहाँ पे 126, एक का अंतर आ गया। 126 में एक जोड़ोगे 127 मिल जाएगा। जो अंतर आया है इनका, ठीक है, यानी कि एक का, उसका आधा कर दो, एक का आधा कितना हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच। यही जीरो दशमलव पाँच अगर हम जो यहाँ पे निम्न सीमा है इसमें घटाते चले और जो ये ऊपरी सीमा इसमें जोड़ते चले तो अपने आप ये सतत बन जाएंगे। चाहे आप करके देख लो, ये जो जीरो दशमलव पाँच आया एक सौ सत्रह में से घटा दोगे एक सौ अट्ठारह में से, तो ये बचेगा एक सौ सत्रह दशमलव पाँच और ऊपरी सीमा में जोड़ना है यानी कि ये हो जाएगा एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच। ऐसे इसमें से दशमलव पाँच घटा दोगे तो हो जाएगा एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच, इसमें जोड़ दोगे तो ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस दशमलव पाँच, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर जिससे खत्म हुआ उससे ही ये शुरू हो गया। तो मतलब इस तरह से हम इनको कॉन्टिन्यूअस बना सकते हैं, सतत बना सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन कैसे होगा। ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, जब टेबल बनाएंगे ये भी उतार लेंगे, ये भी उतार लेंगे, लेकिन यहाँ पर जो सतत वर्ग अंतराल होगा उसके लिए जगह छोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखो मैंने जो ये टेबल दी गई थी ना अपनी 118 से 126, 127 से 135, ये सब लिख लिया है। ये अपना हो गया वर्ग अंतराल यानी सी आई। सतत वर्ग अंतराल के लिए मैंने यहाँ पे जगह छोड़ दी है। जो फ्रीक्वेंसी यानी कि बारंबारता दी गई थी पत्तियों की संख्या वो यहाँ पर है। सी एफ हमें निकालना होता है जब भी हमें माध्यक की जरूरत पड़ेगी, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। ठीक है, तो इसके लिए मैंने जगह छोड़ दी है टेबल में। अब देखो मैंने क्या बताया, एक बार और बता देता हूँ। मैंने कहा कि भाई अगर यहाँ पर जिससे खत्म हो रहा है उससे ये शुरू नहीं हो रहा है, मतलब ये कॉन्टिन्यूअस नहीं है, तो कॉन्टिन्यूअस बनाने के लिए या सतत बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें से इसका गैप देखें कितने का आ रहा है, एक का अंतर आया, एक का आधा जीरो दशमलव पाँच होता है, इसमें से घटाते जाओ जीरो दशमलव पाँच और जो ऊपरी सीमा इसमें जोड़ते जाओ, ठीक है, अपने आप ये सतत बन जाएंगे। ठीक, तो देखो 118 में से दशमलव पाँच घटाया, एक सौ सत्रह दशमलव पाँच बच गया, और इसमें जोड़ा तो एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच हो गया, जैसे कि अभी मैंने दिखाया था। ठीक है, फिर से बोल रहा हूँ, हर क्वेश्चन में जीरो दशमलव पाँच घटाना है, जोड़ना नहीं होता है। कैसे पता लग रहा है जीरो दशमलव पाँच ही घटाना जोड़ना है, इनका अंतर डिवाइड बाई टू। ठीक है, तो इसका अंतर एक का था, एक का आधा करोगे तब आएगा जीरो दशमलव पाँच, इसीलिए मैं जीरो दशमलव पाँच जोड़ रहा हूँ और घटा रहा हूँ। ठीक है, याद रखना भी बड़ा आसान है, निम्न सीमा घटाना है, उच्च सीमा में जोड़ना है। ठीक, तो यहाँ से करोगे तो एक सौ तेईस में से दशमलव पाँच घटाओगे एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच बचेगा, इसमें दशमलव पाँच जोड़ोगे तो ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस दशमलव पाँच। ठीक है ना, जल्दी जल्दी करना है तो सीधा सीधा मैं क्या कर रहा हूँ, पहले जोड़ लेते हैं यार, जोड़ना आसान है। तो एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच हो जाएगा, इसमें जोड़ोगे एक सौ तिरपन दशमलव पाँच हो जाएगा, इसमें जोड़ोगे एक सौ बासठ दशमलव पाँच हो जाएगा, इसमें जोड़ोगे एक सौ इकहत्तर दशमलव पाँच हो जाएगा, इसमें दशमलव पाँच जोड़ोगे एक सौ अस्सी दशमलव पाँच हो जाएगा। इसमें से घटाते वाला करते हैं अब, ठीक है, घटाने वाला या तो आप इसमें से घटाओ एक सौ पैंतीस दशमलव पाँच होगा, या फिर आपको पता है कि यही वाला आना है, ऐसे छाप दो, ठीक है, इसी को उतार दो यहाँ पे, तो एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच, चाहे आप घटा के देखोगे ना यहाँ से दशमलव पाँच यही आएगा। ठीक है, क्यों इतनी मेहनत करनी है यार, हमें पता है यही आना है यहाँ पे, तो एक सौ तिरपन दशमलव पाँच, ये एक सौ बासठ यहाँ पे छाप दो दशमलव पाँच, फिर एक सौ इकहत्तर दशमलव पाँच। अब देखो अभी आंकड़े सतत हो गए हैं, जहाँ पे ये खत्म हो रहा है वहीं से शुरू हो रहा है, जहाँ पे ये खत्म हुआ वहीं से ये शुरू हुआ, आगे भी ऐसा ही है। ठीक है, हर क्वेश्चन में हमें इतना मिलता था, ठीक है ना, इससे पहले जितने भी क्वेश्चन किए हमने, ठीक है, वहां पे हमें आंकड़े ऐसे सतत ही दिए जाते थे, तो हम सीधा इसके आगे वाला प्रोसीजर करने लग जाते थे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा अलग था, इसलिए पहले ये करना पड़ा। अब देखो, अब मैंने, जिसने पिछली वीडियो नहीं देखी है वो जरा ध्यान से देखना, मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले आपको सी एफ निकालना है, ठीक है, सी एफ़ भी मैंने आपको दो तरह के बताए थे, से कम या से ज़्यादा प्रकार का। अगर आपको डिटेल में देखना है तो पिछली वीडियो देख लेना। फ़िलहाल यहाँ पे हम से कम प्रकार वाला निकालते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, जो भी यहाँ पे बारंबारता है, जैसे तीन है तो तीन का तीन छाप दो, फिर इस तीन में ये पाँच जोड़ो, तीन और पाँच कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, फिर आठ में ये नौ जोड़ो, आठ और नौ कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, फिर इसमें नीचे वाला जोड़ो इसके, सत्रह और बारह कितना होता है, उनतीस होता है, उनतीस में पाँच जोड़ दो कितना हो जाएगा, चौंतीस हो जाएगा, चौंतीस में ये चार जोड़ दो अड़तीस हो जाएगा, अड़तीस में ये दो जोड़ दो चालीस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जैसे हम सिग्मा एफ़ आई निकालते थे, जब हम माध्य वगैरह निकालते थे तो उसमें इन सबको जोड़ते थे। इन सबको जोड़ोगे ना आपको कितना मिलने वाला है, चालीस मिलने वाला है। ठीक है, इसी को यहाँ पे सिग्मा एफ़ आई ना बोल के बस क्या बोला जा रहा है, एन बोला जा रहा है। ठीक है, या फिर आप यूँ कह सकते हो कि जो सिग्मा एफ़ आई है वही एन होता है। ठीक है, तो एन आपको याद रखना है जो इनको जोड़ के आएगा वही यहाँ पर इन सबके आखिर में भी आना चाहिए। अगर ये दोनों अलग अलग आ रहे हैं मतलब आपने कुछ गलती कर दी है। ठीक है, ये दोनों चीजें सेम होनी चाहिए, जो इनको जोड़ के आ रहा है और जो लास्ट में आ रहा है। ठीक, अब कैसे निकालते हैं माध्यक, उसके लिए पहले फॉर्मूला देखो, फिर आपको पता लग गया कि आपको क्या क्या चाहिए। ठीक है, तो देखो जो फॉर्मूला है, ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर दूं, नहीं ऊपर ही कर देते हैं। जो फॉर्मूला है माध्यक का पहले वो देखो, ठीक है, तभी पता लगेगा कि हम क्या क्या, हमें क्या क्या जरूरत है। तो माध्यक जो होता है वो हो जाता है एल प्लस यहाँ पे आएगा एन बाई टू माइनस में C F divide by F और गुणा में एच। ठीक है, मतलब इस फॉर्मूले में जो जो भी चीजें आ रही हैं बस इस टेबल से मुझे इनका मान ढूंढना है और लिख देना है। क्लियर है? तो देखो यार, मुझे एल चाहिए, एन बाई टू चाहिए, सी एफ चाहिए, एफ चाहिए और एच चाहिए, इतनी चीजें चाहिए। कैसे निकालूंगा? देखो भाई, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मेरे को एन बाई टू पे ध्यान देना है। सबसे पहले किस पे ध्यान देना है? एन बाई टू पे, यानी कि एन का आधा। तो एन यहाँ पे कितना है? एन यहाँ पे है चालीस, तो चालीस का आधा यानी कि एन बाई टू बीस हो जाएगा। तो सीधी सी बात है कि एन डिवाइड बाई टू हो गया चालीस बाई टू यानी कि बीस, क्योंकि एन चालीस है तो एन का आधा बीस होगा। अब ये जो एन का आधा आया है बीस, क्या ये कैमरे में आ रहा है? ठीक है, ठीक है, आ रहा है ये कैमरे में। ठीक है, अब जो ये एन का आधा आया है यानी कि बीस, ये मुझे देखना होता है सी एफ वाले कॉलम में कहाँ पे है, मतलब किन दो चीजों के बीच में आ रहा है। जैसे ये जो बीस है, क्या ये तीन और आठ के बीच में आएगा? नहीं आता, तीन और आठ के बीच में बीस नहीं आता। क्या आठ और सत्रह के बीच में ये एन बाई टू यानी कि बीस आता है? नहीं आता। क्या सत्रह और उनतीस के बीच में ये बीस आता है? हाँ, सत्रह और बीस के बीच में आता है। तो आपको याद रखना है, इनमें से अगर आपने ऊपर से जोड़ना चालू किया है तो जो ये है पहला यानी ऊपर वाला, ये अपना हो जाता है सी एफ। ठीक है, इस फॉर्मूले में जो सी एफ लिखा है ना, ये वाला लेंगे, और इसके जस्ट नीचे वाले में, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो इसके नीचे आके इसके सामने वाला एफ आई, ये अपना हो जाता है एफ।
इसी के सामने वाला जो वर्ग अंतराल है ये अपना होता है माध्यक वर्ग अंतराल, जो सतत वाला है उसमें से लेना है। और यहाँ पर जो गैप चल रहा है, जब सतत बनने के बाद जो जो इनका इंटरवल चल रहा है, गैप चल रहा है कितने कितने का, वो हमारा एच हो जाता है। ठीक है, तो सबसे पहली बात देखो, सी एफ कितना हो गया सत्रह, एफ कितना हो गया बारह। ठीक है, यहाँ पे गैप कितने कितने का चल रहा है, अगर आप एक सौ तिरपन दशमलव पाँच में से एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच घटा दो कितना मिलेगा, नौ, नौ नौ का अंतर है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे अंतर मत देखना, यहाँ पे देखना नौ नौ का अंतर ही नहीं, एच हो गया आठ। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, तो एक बार थोड़ी सी जगह बना लेते हैं। ठीक है, आ, इसको नीचे कर देता हूँ फॉर्मूले को। ठीक है, इस फॉर्मूले को नीचे कर दिया, यहाँ पे आ जाओ। देखो मैं यहाँ से लिख रहा हूँ सी एफ, ठीक है, एफ एन बाई टू मैं लिख चुका हूँ, एच और एल, इतनी चीज़ें मुझे चाहिए। ठीक है, अभी मैंने आपको क्या दिखाया कि भाई सी एफ हो गया सत्रह, एफ हो गया बारह, तो सी एफ की जगह आ गया सत्रह, एफ की जगह आ गया बारह, एच मतलब इसमें कितने कितने का गैप है, वर्ग अंतराल है नौ नौ का, क्या आप घटा के देख लो किसी को। एल होता है जो ये इसके सामने वाला ये आया है, यानी कि माध्यक वर्ग अंतराल है, माध्यक वर्ग है, इस माध्यक वर्ग की लोअर लिमिट यानी कि एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच। ठीक है, ये सारा बेसिक मैंने आपको पिछले वीडियो में हालांकि बताया था, बट फिर भी ठीक है, हो सकता है किसी ने पिछली वीडियो ना देखी हो, तो ये हो गया। अब मान रख दो यार बस और कैलकुलेट कर लो। एल का मान कितना है भैया, एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच, तो एल की जगह आ गया एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच, ये जो एल था इसकी जगह। ठीक है, फिर यहाँ पे फॉर्मूला में प्लस है तो प्लस लगा दो, फिर ब्रैकेट ओपन करो, एन बाई टू, एन का मान चालीस था तो एन बाई टू बीस आया है, माइनस में सी एफ, सी एफ कितना आया है सत्रह, डिवाइड बाई एफ, एफ कितना आया है बारह, गुणा में कितना है नौ, यानी कि एच है ना, एच की वैल्यू कितनी आई है नौ आई है। ठीक, अब इसे कैलकुलेट कर लो जरा, एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच अपनी जगह रहेगा। देखो बीस में सत्रह गया, कितना बचेगा तीन बचेगा, बटे में कितना है बारह, गुणा में कितना है नौ, तो यहाँ से तीन एकम तीन, तीन का पहाड़ा चार बार जाएगा, बारह हो जाएगा। ये हो गया एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच प्लस यहाँ पे नौ गुणा में एक यानी कि नौ बटे में कितना हो गया चार। ठीक है, तो यहाँ से हो जाएगा एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच प्लस नौ को चार से भाग दोगे, चार दूनी आठ, दशमलव आओगे तो एक जीरो यानी दस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस। ठीक है, इनको जोड़ दो अगर, यहाँ दशमलव के बाद दो अंक हैं, दशमलव के बाद एक ही अंक है, चलो एक जीरो लगा देता हूँ, है ना। अब हम जोड़े तो सीधा सीधा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच जीरो पाँच, दो और पाँच सात, फिर दशमलव दो और चार छः, ठीक है, एक सौ छियालीस दशमलव सात पाँच मिलीमीटर है ना, एम एम में थी मेरे ख्याल से पत्तियों की लंबाई, ठीक है, तो मिलीमीटर आएगा इतना माध्यिक लंबाई, ठीक है, माध्यिक लंबाई एक सौ छियालीस दशमलव सात पाँच एम एम के, ठीक है, क्लियर हो गया ये वाला। चलो अगला प्रश्न देखो जरा, ठीक है, इसमें भी माध्यिक निकालना है। यहाँ पर 400 नियॉन लैंप है, मतलब इन सबको जोड़ के 400 आने वाला है, सीधी सी बात है, जोड़ने की जरूरत नहीं अलग से। इनका हमें माध्यिक जीवन काल निकालना है, जो जीवन काल है वो घंटों में दिया गया है। तो यार टेबल ना आप बना लेना अलग से, मैं यहीं पे बना दे रहा हूँ, ठीक है। देखो ये हो गया अपना सी आई, और ये जो है लैंपों की संख्या, ये है कि अपना एफ आई, और सी एफ के लिए क्या करते हैं ना, यही जगह बना लेते हैं। सी एफ के लिए ना मैं यही जगह बना ले रहा हूँ, अलग से टेबल नहीं बना रहे यार, वो बना लेना, ठीक है। समझ लो ये कॉलम हो गया अपना सी एफ का, ठीक। तो अब देखो यार, यहाँ पे पहले से ही आंकड़े सतत हैं, 2000 पे खत्म, 2000 से शुरू, 2500 पे खत्म, 2500 से शुरू। तो यहाँ पे तो हमें ज़्यादा तामझाम करना नहीं है, सीधा सी एफ निकाल लेते हैं। सी एफ के लिए मैंने क्या कहा, जो यहाँ पर है इसके सामने लिखो, ठीक, फिर इसमें ये नीचे वाला जोड़ दो, 14 में ये 56 जोड़ोगे कितना मिल जाएगा, 70। फिर इसमें ये वाला नीचे वाला जोड़ दो, 70 में 60 जोड़ोगे कितना हो जाएगा, 130 हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप इनको जोड़ते रहो और लिखते रहो, ठीक है। फिर 130 में ये 86 जोड़ दो, कितना हो जाएगा, आ, हो जाएगा 216। फिर इसमें ये 74 जोड़ दो, कितना हो जाएगा, 290। बासठ जोड़ दो, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ, तीन सौ बावन, ठीक है, तीन सौ बावन। फिर इसमें, ठीक है, इसमें जोड़ दिया, अब इसमें ये 48 जोड़ दो, कितना हो जाएगा, 400, ठीक है। देखो इन सबको जोड़ के यानी कि एन का मान 400 ही आना है, ठीक है ना, इन सबको जोड़ोगे तो 400 ही मिलना है। क्यों? क्योंकि बोल दिया था ना 400 ही तो है ये। और यहाँ पर भी देखो लास्ट में 400 आया है, मतलब ठीक किया हमने, ठीक। अब हमें क्या पहचानना है, फॉर्मूले में जो जो जरूरत है वो, यानी कि मुझे पहले तो सी एफ चाहिए, एन बाई टू चाहिए, ये सारी चीज़ चाहिए। तो देखो एन का मान अगर 400 है तो एन बाई टू कितना हो जाएगा, एन बाई टू यानी 400 का आधा यानी 200 हो जाएगा। अब मुझे सबसे पहले एन बाई टू ही देखना होता है, क्योंकि मुझे एन बाई टू ढूंढना है यहाँ पे किसके बीच में आएगा, वहां से डिसाइड होगा कि सी एफ क्या है, एफ क्या है, एच, ओ, एल क्या है, ठीक है। तो यहाँ से 200, क्या इन दोनों के बीच में 200 आता है? नहीं, ठीक है। क्या इन दोनों के बीच में 200 आता है? नहीं आता। क्या इन दोनों के बीच में 200 आता है? नहीं आता। क्या इन दोनों के बीच में 200 आता है? हाँ, इन दोनों के बीच में 200 आता होगा, 130 और 216 के बीच में। तो मतलब इसमें से ये वाला अपना हो जाएगा सी एफ, ठीक है। तो सी एफ जो है इसका मान हो गया 130, ठीक है, इसके नीचे वाला, ठीक है ना, यानी कि ये इसके जस्ट एक नीचे एफ, या फिर इसके नीचे आके ऐसे देखो, यहीं से तिरछी लाइन खींच दो, ये हो जाएगा अपना एफ, और इसके जस्ट सामने वाला वर्ग अंतराल माध्यक वर्ग अंतराल है, मतलब जो भी माध्यक आएगा हमारा इसी के कहीं ना कहीं बीच में छुपा होगा। ठीक है, तो इसमें ये हो जाएगा एल। ठीक, तो एफ हो गया छियासी, एल हो गया अपना तीन हजार, एच कितना हो गया, कितने कितने का गैप आ रहा है, पाँच पाँच सौ का, यानी एच का मान आ गया पाँच सौ। ठीक है, एच बराबर हो गया पाँच सौ। अब देखो यार माध्यक जो होगा उसका फॉर्मूला लिख लो, L plus N by two minus C F divide by F into H. ठीक है, और यहाँ मान रख दो, बस हो गया सवाल। ठीक है, मान रख के कैलकुलेट भी करना है मतलब। तो एल का मान कितना है तीन हज़ार, एन बाई टू है दो सौ, एन चार सौ था उसका आधा, सी एफ कितना है अपने पास एक सौ तीस, एफ कितना है अपने पास छियासी, एच कितना है अपने पास पाँच सौ। ठीक है, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, हो सकता है दिखना रहा हो। इसके बाद देखो ये कितना हो गया तीन हज़ार प्लस दो सौ में से एक सौ तीस घटाओगे सत्तर बचेगा, डिवाइड बाई ये छियासी गुणा में है पाँच सौ। ठीक है, अब देखो अगर ये कट रहा है तो काट लो, दो से काटोगे तिरालीस बार, दो से काटोगे पैंतीस बार। ठीक है, यहाँ पे ये तीन हज़ार प्लस पैंतीस को पाँच सौ से गुणा करो तो पहले दो जो जीरो हैं वो लगा दो, ये दो जीरो का काम खत्म। पाँच को पैंतीस से गुणा करोगे एक सौ पिचहत्तर आता है, डिवाइड बाय कितना है तिरालीस। ठीक है, तो ये हो गया तीन हज़ार प्लस इसको इससे भाग करोगे आएगा चार सौ छः दशमलव नौ सात छः सात। ठीक है, अगर आप किताब से ही आंसर मैच करना चाहते हैं तो वहाँ पे दशमलव के दो अंक तक दिया गया है, तो यहाँ पे दो अंक तक निकटतम मान लेना पड़ेगा, यानी कि हो जाएगा चार सौ छः दशमलव नौ। अब देखो ये हम हटा रहे हैं, जो हटा रहे हैं जस्ट पहले वाला अंक पक्की बात है कि पाँच से बड़ा है, जब ये पाँच से बड़ा हो जिसको हटा रहे हो तो इसको एक ज़्यादा करते हैं, यानी कि सात से हो जाएगा ये आठ, तो इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा तीन हज़ार चार सौ छः दशमलव नौ आठ, तीन हज़ार चार सौ छः दशमलव नौ आठ घंटे, यहाँ पे लिख लेना, ठीक है ना, इतने घंटे है जीवन माध्यक का। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अब बात करते हैं जरा अगले प्रश्न की। अब देखो जो अगला प्रश्न है यहाँ पे क्या बोला गया है, एक स्थानीय टेलीफोन निर्देशिका से सौ कुल नाम यानी कि सरनेम लिए गए हैं और उसमें प्रयुक्त अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों की जो संख्या है उसका बारंबारता बंटन यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, तो यानी ये वाला जो है जिसमें एक से चार चार सात है, ये अपना हो जाएगा वर्ग अंतराल यानी सी आई, और जो इसके सामने है वो है एफ आई। ठीक, हमें यहाँ पे माध्यक अक्षरों की संख्या ज्ञात करनी है, फिर माध्य भी ज्ञात करना है, ठीक है, और बहुलक भी ज्ञात करना है। तो देखो यार, बहुलक और माध्य आप खुद ज्ञात करना, क्योंकि ये मैं पिछली प्रश्नावली में समझा चुका हूँ। फिलहाल यहाँ पे हम सीख रहे हैं माध्यक निकालना। ठीक है, ये दोनों चीज़ सिखा चुका हूँ तो आप निकाल लेना, माध्यक मैं निकाल के दिखाता हूँ। देखो जो ये टेबल है ये मैंने यहाँ पे बना लिया, एक से चार चार सात वगैरह वगैरह, और ये एफ आई है। तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, सी एफ निकालते हैं। सी एफ के लिए क्या बोला, छः का छः यहाँ पे लिख दो, फिर इस छः में ये तीस जोड़ो, छः और तीस कितना, छत्तीस, छत्तीस में ये चालीस जोड़ो, ठीक है ना, कितना हो जाएगा छिहत्तर, उसमें ये सोलह जोड़ दो कितना हो जाएगा बानवे, उसमें ये चार जोड़ोगे कितना हो जाएगा छियानवे, उसमें ये चार जोड़ोगे सौ, ठीक है ना, सौ ही कुल नाम थे, तो यानी कि एन बराबर है सौ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एन का आधा निकाल लेंगे, एन बाई टू। तो एन अगर सौ है तो एन का आधा हो जाएगा सौ का आधा यानी पचास। अब मुझे क्या करना है, बस ये देखना है यहाँ पे पचास किसके बीच में आता है, तो छत्तीस और छिहत्तर के बीच में पचास आता होगा। तो ये जो हो गया, ये हो गया अपना सी एफ, इसके जस्ट एक नीचे वाला ये हो गया एफ, इसके सामने जो है ये माध्यक वर्ग अंतराल, इसमें ये हो गई लोअर लिमिट एल, यानी सी एफ हो गया तीस, ठीक है ना, सी एफ कितना है तीस नहीं शायद ये छत्तीस है, एक बार देख लेते हैं, मैंने इस पर पेन चला दिया है, छत्तीस, ठीक है ना। तो ये है सी एफ छत्तीस, ठीक है, एफ है चालीस, एल है सात और एच, एच मतलब कितने कितना गैप है, तीन तीन का गैप है, सात तीन दस, दस तीन तेरह, तेरह तीन सोलह, तो तीन तीन हो गया, यानी एच हो गया तीन, ठीक है। माध्यक की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, L plus N by two minus C F divide by F गुणा में एच। एल का मान कितना है, सात है, प्लस एन बाई टू का मान पचास है, सी एफ छत्तीस है, एफ सात कितना है, एफ चालीस है, गुणा में एच, एच कितना है तीन है। तो यहाँ से हो गया सात प्लस पचास में छत्तीस घटाओगे कितना बचेगा चौदह, बटे में है चालीस गुणा में है तीन, दो से काट लो, दो सत्ते चौदह, दो से काटोगे हो जाएगा बीस, यहाँ हो जाएगा सात प्लस सात गुणा तीन हो गया इक्कीस, बटे में क्या बचा हुआ है बीस, ठीक है, तो ये हो जाएगा सात प्लस इक्कीस को बीस से डिवाइड करते हैं ज़रा। ठीक है, तो ये हो जाएगा बीस एकम बीस, एक बच गया दशमलव जीरो, अभी भी नहीं जा रहा, एक जीरो लगाना पड़ेगा, एक जीरो लगाया बीस पंजे सौ। ठीक है, मतलब एक दशमलव जीरो पाँच। तो ये कितना आया, ये आ गया एक दशमलव जीरो पाँच, जोड़ोगे तो हो जाएगा सात और एक आठ दशमलव जीरो पाँच। ठीक है, इतनी है नामों की संख्या जो माध्यक नाम में अक्षरों की संख्या। अगला देखो फिर से जो अगला प्रश्न है, ठीक है, अगला जो प्रश्न है इसमें देखो क्या दिया गया है सातवें में। इसमें बंटन एक कक्षा के तीस विद्यार्थियों का भार दर्शा रहा है, माध्यक भार ज्ञात करना है। ठीक है, तो यार देखो ये जो है ये अपना हो गया सी आई, उसके नीचे हो गया ये एफ आई। ठीक है, तो ये जो सेम टेबल है ये मैंने यहाँ पे बना ली देखो। ठीक है, सब कुछ सही दिया हुआ है, सतत है आंकड़े, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें सीधा सीधा पहले सी एफ निकाल लेना है। तो ये दो का दो लिख दिया, दो में ये तीन जोड़ा पाँच आ गया, पाँच में आठ जोड़ा तेरह आ गया, तेरह में छः जोड़ा उन्नीस आ गया, उन्नीस में छः जोड़ा पच्चीस आ गया, पच्चीस में तीन जोड़ा अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस में दो जोड़ा तीस आ गया। एन का मान है तीस, इनको जोड़ोगे ना तब भी आपको तीस ही मिलेगा। तो यार सीधी सीधी बात है, अब तो आपको समझ में आ चुका होगा कि एन बाई टू निकालना है, तीस का आधा पंद्रह। ठीक है, एन तीस है तो उसका आधा पंद्रह, पंद्रह किसके बीच में आ रहा होगा, इन दोनों के बीच में आ रहा होगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि भाई ये हो गया अपना सी एफ, उसके जस्ट नीचे वाला ये हो गया एफ, ये हो गया माध्यक वर्ग। ठीक है, तो यानी कि सी एफ लिख लेता हूँ मैं इसको, सी एफ अपने को पता है तेरह, एफ अपने को पता है छः, एल अपने को पता है पचपन, एच अपने को पता है पाँच पाँच का गैप है, तो जो माध्यक होगा वो बराबर हो जाएगा L plus N by two minus C F divide by F गुणा में एच। एल का मान पचपन प्लस एन बाई टू का मान पंद्रह, सी एफ है तेरह, एफ है अपने पास छः, एच है अपने पास पाँच, तो हो जाएगा पचपन प्लस, ठीक है, पंद्रह में से तेरह गया दो बटे में छः गुणा में पाँच, दो एकम दो, दो तीन छः, तो यानी ये हो गया पचपन प्लस पाँच गुणा में एक हो गया पाँच बटे में कितना है तीन, तो ये हो जाएगा पचपन प्लस तीन से भाग दोगे तो कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन दशमलव दो बचा है, पॉइंट के आगे जीरो यानी बीस, तीन छः अट्ठारह, तीन छः अट्ठारह, ऐसे ही चलता रहेगा ये, ठीक है। तो मान लो अगर तीन तक निकाला और इसका निकटतम मान लूँ, ठीक है, दो अंकों तक मान लो, तो ये छः, ठीक है, इसको हटाना पड़ेगा, इसके बाद वाले अंक पाँच से बड़ा अंक है तो ये एक ज़्यादा हो जाएगा, नहीं छः से सात हो जाएगा, तो पचपन और एक छप्पन दशमलव छः सात लगभग निकटतम मान लिया ये, ठीक है ना, इतना होगा भार, ठीक है ना, किलोग्राम या जिसमें भी दिया गया है किलोग्राम में दिया गया तो इतने किलोग्राम, ठीक है ना, इतने किलोग्राम माध्यक भार होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको ये सारे प्रश्न समझ में आए। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।